जय हिंद everyone, welcome back to Rankers class 9 10 and NTSE channel. This is Kunal. तो यार क्लास अभी इसी फॉर्मेट पे आपकी आज या एक दो दिन होगी, ठीक है। उसके बाद फिर हम लोग नॉर्मल सेटअप पे लाइक मैं, मैं भी दिखने लगूंगा, ऐसा मत सोचना अभी चेहरा नहीं दिखा रहा हूँ, है ना। तो ऐसा कुछ दिखाने के लायक नहीं, उस तरीके की चीज़ें नहीं यार। थोड़ी सी सेटअप इशू है अभी, दो दिन में हम लोग उसको रिजॉल्व कर लेंगे। एक प्रॉपर फिर कंटिन्यू सेटअप के साथ मैं भी दिखने लगूंगा आपको और आपको कंटेंट भी आपका दिख रहा होगा। तो बेसिकली एसिड बेस्ड लेक्चर का लेक्चर नंबर फाइव है आज। आज हम लोग बेसिकली प्रैक्टिस सेशन करने वाले हैं, ठीक है। तो I hope कोई भी इशू आपको नहीं होगी, आवाज़ वगैरह सब कुछ आपको प्रॉपर मिल रही होगी। मेरी कोशिश यही है आपको सब कुछ प्रॉपर मिले, ठीक है। और जितने भी लोग अभी तक टेलीग्राम ग्रुप या टेलीग्राम चैनल में नहीं है, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगा, फटाफट इसमें ज्वाइन कर लो। क्लास के जितनी भी नोटिफिकेशन रिलेटेड चीज़ें होंगी, जो भी थिंग होगी, सब कुछ आपको यहीं पर मिल रही होगी, ठीक है। तो चलिए बिना देर के स्टार्ट करते हैं। बट स्टार्ट करने से पहले आपको मैं बता दे रहा हूँ, that is आपके पास आपका ही अपना ऐप है, that is Rankers NTSE app. आपको लिंक इसकी भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। उसको डाउनलोड करके पहले तो जितनी भी फ्री मटेरियल्स आपको मिल रहे हैं, ठीक है, जितने भी फ्री मटेरियल्स आपको मिल रहे हैं, लाइक आपको हर चैप्टर की डीपीपी प्रोवाइड की जा रही है हमारी तरफ से, ठीक है, पीवाईक्यूज प्रोवाइड किए जा रहे हैं हमारी तरफ से, ठीक है, और जितने भी क्लास नोट्स हैं सब कुछ यहीं पर आपको दिए जा रहे हैं आपके ही ऐप पर। तो फटाक से जहां से आप भाई गेम वगैरह डाउनलोड करते हो, जाके वहीं से Rankers NTSE ऐप भी डाउनलोड कर लो, ठीक है। बाकी दो चीज़ें हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। हमें पता है यार कहीं ना कहीं कोई भी स्टूडेंट हो उसके लाइफ में एक चीज़ ज़रूर आती है कि वो प्रॉब्लम फेस करता ही है अपनी कंटिन्यूटी को मेंटेन करने में। तो उसके लिए एक चीज़ है भाई कि आप टेस्ट सीरीज के थ्रू, अगर आप बहुत ज़्यादा मोटिवेटेड हैं, डेडिकेटेड हैं, अपने आप को रख पाते हैं, तो टेस्ट सीरीज के थ्रू अपने आप को आप चेक करते रहें कि आप सही ट्रैक पे हैं, या फिर अगर आपको लगता है कि आपका कंटिन्यूएशन नहीं है, आप कंटिन्यूटी मेंटेन नहीं कर पा रहे हो, then you can join our personal mentorship group, जहाँ पे हम एक एक बच्चे से बात करने की कोशिश करते हैं, हर वीक में उनके प्रॉब्लम्स को सुनते हैं और उनको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि म्यूचुअल इंटरेक्शन से ही चीज़ें सॉल्व होती हैं, ठीक है। तो इतनी चीज़ें हम करने की कोशिश करते हैं और बहुत ही सारी चीज़ें हमने ऑलरेडी पढ़ रखी हैं। तो आज बेसिकली प्रॉब्लम सेशन से ही शुरुआत करेंगे और उम्मीद करता हूँ आपने प्रीवियस सेशंस अच्छे तरीके से देखे होंगे और सारे सेशन आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गए होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है। मैं टाइमिंग तो नहीं अलॉट कर सकता हूँ, बट आप अपने आप से टाइमिंग सोच के इसको सॉल्व करने की कोशिश करिए, ठीक है। वीडियो पॉज कर लीजिए, फटाक से इसको ट्राई करिए। एसिड बेस्ड सॉल्ट्स में बहुत ज़्यादा कैलकुलेटिव प्रॉब्लम्स तो नहीं आते, हाँ देखने के बाद थोड़ा सा समझ के दिमाग लगाने वाले क्वेश्चन जरूर होते हैं। अगर वो आप लगाते हो तो कहीं ना कहीं आप बहुत अच्छे तरीके से प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहे होगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन थोड़ा सा ध्यान से देखिए, which of the following which natural indicator, basically indicator का काम क्या है भाई, वो दिखा पाए कि वो एसिड है या बेस है सब्सटेंस, जो सब्सटेंस आप दे रहे हो।
Is use to is use in kitchen और और our home. तो भाई सोडियम क्लोराइड तो इंडिकेटर है नहीं, एक तो सॉल्ट है भैया, ये भी है नहीं है इंडिकेटर। टी लीव्स की बात हम नहीं कर रहे हैं अभी, इसकी बात हम नहीं करते हैं कभी। बेसिकली टर्मरिक, हम जो टर्मरिक है उसका यूज करते हैं किसके लिए, इंडिकेटर के तौर पे। So fourth will be the correct option कि हमने ये पढ़ा भी है टर्मरिक के ऊपर कि बेसिस में जैसे जाता है ये रेडिश कलर का होने लगता है, ठीक है। और आपने नॉर्मली भी ये चीज़ देखी होगी कि आप अगर देखना है तो आप अपनी सफ़ेद शर्ट एक उठाओ, उस पर कोई एक हल्दी गिरा लो, फिर उसके बाद उस पर क्या करो, बेस साबुन दैट इज सोप जो आप लगाते हो वो लगा लो, तो देखो कलर उसका किस तरीके से हो जाएगा, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। चलिए सेकंड क्वेश्चन, ये भी बहुत इजी क्वेश्चन है basically. Second one, which of the following, sorry pH आपके पास ए बी सी, ए का कितना है सिक्स है, ए का लिखते चलिए यहाँ पे प्रॉपर सिक्स है, बी का कितना है तो B is four and C is eight, ठीक है, ग्रेट। अब आपसे बोला गया है कि पीएच इस तरीके से है तो आपको एसिडिक स्ट्रेंथ या फिर बेसिक स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग लगाना है। तो हमें अगर ध्यान से देखें हम तो पीएच की अगर मैं बात करता हूं तो पीएच कहाँ से कहाँ वेरी करता है, जीरो से चौदह तक, ठीक है। अब पीएच की वैल्यू जितनी ज़्यादा, एसिडिक स्ट्रेंथ की ही बात की गई ऑप्शन में, तो एसिडिक स्ट्रेंथ क्या होगी भैया, उतनी ही कम। ध्यान से देखिएगा, एसिडिक स्ट्रेंथ उतनी ही कम, पीएच की वैल्यू जितनी ज़्यादा एसिडिक स्ट्रेंथ उस कंपाउंड की उतनी ही कम। देखो पीएच की अगर वैल्यू चौदह है तो भैया वो हाईली बेसिक होगा ना, बताइए क्या वो हाईली बेसिक होगा? बोलोगे बिल्कुल भैया ये तो हाईली बेसिक हो जाएगा। और अगर पीएच की वैल्यू जीरो अगर मान लो मैं वन बोल देता हूँ आपसे, तो ये हाईली के एसिडिक होगा, हाईली एसिडिक होगा, है ना। तो हाईली एसिडिक मतलब पीएच की वैल्यू जितनी कम उतनी हाईली एसिडिक स्ट्रेंथ ज़्यादा, जितनी पीएच की वैल्यू ज़्यादा एसिडिक स्ट्रेंथ उतनी कम। तो देखिए पीएच की वैल्यू सबसे ज़्यादा किसकी भाई, सी की, तो सबसे कम एसिडिक स्ट्रेंथ होगा, तो सी की सबसे कम। फिर मैं बात करता हूँ किसकी, ए की, फिर किसकी बात करता हूँ, बी की। तो सबसे ज़्यादा एसिडिक स्ट्रेंथ बी का होगा, आफ्टर दैट ए का होगा, फिर सी का होगा। So option number three will be the correct. चलो आई होप आपको भी समझ में आया होगा कैसे करते हैं, कैसे समझते हैं चीज़ों को। चलिए थर्ड क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, is called dash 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 is called pure impure sodium chloride. Impure sodium chloride का मतलब क्या भैया, जो हम कहाँ से निकालते हैं, सॉल्ट वाटर से निकालते हैं, फिर उसको हम क्या करते हैं, प्योरीफाई काम करने का काम करते हैं। तो देखिए जितने भी आप क्वेश्चन अभी तक करते आए हो सारे देखो हरियाणा 2017 में पूछा गया था, ये नहीं किसी का सवाल था, बट पहला हरियाणा 2017, दूसरा जो आप सवाल कर रहे हो ये कब पूछा गया है, महाराष्ट्र 2012 में पूछा गया। तो मैं पीवाईक्यूज ही अब उठा रहा हूँ, बेसिकली मेरा यही मोटो है कि आपको क्लासेस में ही पीवाईक्यूज करा दूँ ताकि बाद में कुछ और चीज़ें हम लोग करते रहें, ठीक है। तो बहुत बढ़िया। इज इम्प्योर जिप्सम तो भैया सॉल्ट है नहीं, मतलब बेसिकली सॉल्ट तो है बट अपना इम्प्योर सोडियम क्लोराइड नहीं है।
जिप्सम क्या होता है, calcium sulphate dot two S two O, ठीक है, वो तो है नहीं, कार्बोनेट का सॉल्ट तो है नहीं, क्लोराइड सॉल्ट होता है। रॉक सॉल्ट बिल्कुल बोल सकते हैं, रॉचल सॉल्ट भी नहीं है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी इसमें भी करेक्ट हो जाएगा। थर्ड वाले की बात करिए आप, third one, which of the following compound is alkaline in aqueous medium. Alkaline का मतलब क्या है भैया, बेसिक होगा। अल्कलाइन का मतलब क्या है, देखो महाराष्ट्र 2017 में ऐसे ही क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे स्टेज वन में, और स्टेज टू के भी क्वेश्चंस मैं लगवाऊंगा। अल्कलाइन का मतलब क्या है भैया, बेसिक होगा उसमें। अब आपके पास सॉल्ट गिवन है, कौन सा सॉल्ट बेसिक होगा, कौन सा सॉल्ट न्यूट्रल होगा, इसमें आपको पहचाना, और कौन सा एसिडिक होगा, ये मैंने बताया हुआ है, समझाया हुआ है और कराया हुआ है। तो आप जरूर कर पाओगे कि अगर strong acid, strong base, neutral salt, strong acid, weak base, acidic salt, strong base, weak acid, basic salt, तो इस तरीके से आपको चीज़ें कैटेगराइज करनी है। अगर पहले की मैं बात करता हूँ N A two C O three, ठीक है, N A two C O three, इनको तोड़िए, बोलेंगे एसिड तो भैया वीक है, कार्बोनिक एसिड, और बेस क्या है N A O H which is strongly basic. और एन ए सी एल की बात करूँ तो ये न्यूट्रल है, क्यों न्यूट्रल है, एच सी एल भी स्ट्रॉन्ग है और एन ओ एच भी स्ट्रॉन्ग है, ये भी बोलूँगा न्यूट्रल है क्योंकि दोनों स्ट्रॉन्ग है भैया, न्यूट्रल है। और ये भी, ये क्या है, ये तो एसिड है, ये तो बेस है ही नहीं, है ना, ये तो एसिड है। बचा कौन सा ऑप्शन, फर्स्ट ऑप्शन। डायरेक्ट हमने फर्स्ट को ही ब्रेक करा और फर्स्ट ही करेक्ट निकल गया, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, अगले सवाल पर आइए। इस पे प्रॉपर समय लीजिए भाई, ये क्वेश्चन पक्का पूछा जा सकता है और ये अधिकतर बार पूछा गया है, पूछा क्या जा सकता है, ठीक है। कर्नाटका 2016 का क्वेश्चन है ये। The following substances are arranged in the decreasing order of pH value. तो बेसिकली डिक्रीजिंग ऑर्डर में आपको अरेंज करना है, तो सबसे ज़्यादा किसका होगा उस तरीके से हम लोग बात करते हुए चलते हैं, ठीक है। फटाफट करिए। चलिए, तो अगर थोड़ा बहुत अंदाज़ा हो, ठीक है, थोड़ा बहुत अंदाज़ा हो तो लगभग लगभग यहाँ पे आपको जितनी भी चीज़ें दिख रही होंगी सारी की सारी लगभग लगभग क्या होती हैं, एसिडिक होती हैं। इंस्टीड ऑफ टूथपेस्ट, हम जो पेस्ट करते हैं वो क्यों करते हैं, क्योंकि ये बेसिक इन नेचर होता है। तो सबसे ज़्यादा, सबसे पहली बात कि भाई ऑप्शन में ही चारों दिख रहा है कि सबसे ज़्यादा क्या होगा, टूथपेस्ट सबसे ज़्यादा बेसिक होता है, इसका पीएच अप्रॉक्स टेन पॉइंट फाइव के आसपास में होता है, ठीक है। आफ्टर दैट सबसे ज़्यादा बेसिक ये होगा। फिर उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो आफ्टर दैट हमारा जो टोमेटो है इसका तो पाँच से कम होता है। जो ब्लड है हमारा उसकी पीएच अप्रॉक्स अप्रॉक्स सेवन के ऊपर लाई करती है, सेवन पॉइंट फोर के आसपास होती है। तो सेकेंड will be blood. After that ये याद कर लेना, इसकी लिस्ट मैंने दी हुई है आपको, ठीक है। उसके लिए अगर आप परेशान होगे तो फिर मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। उसके बाद अगर मैं बात करूं तो सलाइवा एंड कॉफ़ी, ये दोनों में बहुत ज़्यादा सिमिलैरिटी है, बट आफ्टर मील इसकी जो वैल्यू होती है वो 5.8 होती है अप्रॉक्स, और जो कॉफ़ी है भाई साहब इनकी जो होती है वो 5.10 तक वेरी करती है, 4.8 से लेके 5.10 तक वेरी करती है। तो बी ई।
है ना। तो बी ई डी आएगा फिर, आई होप डी या C, which one will correct, D या सी। तो ऑप्शन डी कहीं नहीं है, हम सी ही पहले रख लेंगे। मैं बोल रहा हूँ वेरी करती है ये 4.8 से लेके यहाँ तक, ठीक है, बट एग्जैक्ट इसकी 5.8 होती है, मैक्सिमम केस में 5.10 तक जाती है। तो बी ई सी, फिर डी ऑप्शन करेक्ट ही है, और ए क्या है, ए तो एसिडिक ही है आपका, ठीक है, तो B will be the correct option. चलो अगले क्वेश्चन पर आइए भाई। K M N O four is a strong oxidising agent in acidic medium. Basically ये क्वेश्चन थोड़ा सा आपके लिए आ, मुझे नहीं लगता कि एसिड बेस से पूछना चाहिए था, ये थोड़ा सा हटके है, आ, ये रिएक्शन बेसिस क्वेश्चन है, बट यहाँ पर अगर जान लोगे तो आई होप आगे अगर इस तरीके का क्वेश्चन आपके पास आएगा तो आप कर भी ज़रूर लोगे। K M N O four is a strong oxidising agent, ठीक है, हम जानते हैं इस बात को। In acidic medium to provide acidic medium, K M N O four जब भी एसिडिक मीडियम में जाता है तो वो स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। ये भी अब दिमाग में देखो क्वेश्चन एक सीख दे के क्या आपको कि के एम एन ओ फोर एक ऐसा एजेंट है जब इसको हम एसिडिक मीडियम में डालते हैं तो स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम करता है। To provide acidic medium H two S O four is used, हमेशा क्या यूज करते हैं, एच टू एस ओ फोर। क्यों? क्योंकि जैसे ही हम इसमें एच सी एल, हम एच सी एल क्यों नहीं डालते हैं इसकी बात करते हैं। एच सी एल जरूरी नहीं कि क्या भैया स्ट्रॉन्गर एसिड अच्छी बात है, लेकिन जरूर ये रीज़न यहाँ पे करेक्ट है या नहीं इसको मैं समझा दे रहा हूँ यहाँ पे कि के एम एन ओ फोर जब आप डालते हैं इसमें भैया एच सी एल में, तो ये बेसिकली करता क्या है, के सी एल का सॉल्ट बना लेता है प्लस M N C L two इसका भी सॉल्ट बना देता है, प्लस मेन थिंग क्या है कि ये क्लोरीन को ऑक्सीडाइज कर देता है और ऑक्सीडाइज करके ये गैसियस फॉर्म में निकल जाता है, जो कि हमारे लिए वो फिजिबल कंडीशन है। आप डाल रहे हो भाई एसिडिक मीडियम प्रोवाइड करने के लिए, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट बनना है इनको, लेकिन भाई अब आप जिसके जिस काम के लिए इनको डाल रहे हो, जैसे के एम एन ओ फोर को क्या करना है, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट बनाना है, और उसके लिए आप डाल क्या रहे हो कि भैया ये मदद करेंगे स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट बनने में, किसको, के एम एन ओ फोर में। लेकिन जैसे आप इनको डाले तो के एम एन ओ फोर इन्हीं पे उतारू हो गया, पहले इन्हीं को क्या करने लगा, वो ऑक्सीडाइज करने लगा, तो ये चीज़ हमारे लिए गलत है। तो एच सी एल ही क्या होने लगता, खुद वो ऑक्सीडाइज होने लगता, वो ऑक्सीडाइज करवाने नहीं जाता, खुद ऑक्सीडाइज हो जाता है, तो हम इसलिए इसको नहीं डालते हैं भाई, के एम एन ओ फोर इसी पर हावी हो जाता है, ठीक है। चलो अगले सवाल पर आइए। X is a substance which is soluble in water, ठीक है, कोई एक सब्सटेंस है जो कि एक्स की बात हम कर रहे हैं, कोई भी सब्सटेंस, आप अपना अटेम्प्ट करते रहो, मैं अपना अटेम्प्ट कर रहा हूँ। ये उड़ीसा 2017 का सवाल है, ठीक है। X is a substance which is soluble in water, ठीक है, अच्छी बात है। It, its aqueous solution turns red litmus to blue, इसका मतलब भैया ये कैसा होंगे, बेसिक इन नेचर होंगे। देखो जो चीजें होंगे उतनी दिमाग में आप लिखते चलो, बेसिक नेचर का होगा। And produces H two on reaction with zinc, भैया ठीक है, एच टू गैस वो तो बेस देता ही देता है। It is prepared by Electrolysis of NaCl, it is prepared, electrolysis, अच्छा it is prepared by the, basically ये क्या है भैया, क्लोर एल्कली प्रोसेस की बात की जा रही है क्या, बोलिए, क्लोर एल्कली प्रोसेस की बात की जा रही है। और जिसको याद हो तो हम क्या करते हैं, ब्राइन में जब करंट पास कराते हैं, ये क्या था, ब्राइन में करंट पास कराते हैं तो यहाँ पे हमें क्या मिलता है, NaOH मिलता है, और इन्हीं की बात हमें की जा रही है। खत्म। चलो अगले सवाल पर आओ। Which of the following is a not a base. तो इस तरीके से आपसे अरेंजमेंट करके परेशान किया जा सकता है, और परेशान करने का काम किया है महाराष्ट्र 2014 ने। ठीक है, करिए। तो भैया जितने भी आपको दिख रहे हैं सारे अल्कली हैं, पानी में घुल के क्या कर देंगे, ये OH दे देंगे, NH4OH भी। ठीक है, तो ये तो बेस है ही, ये तो बेस है ही, ये तो बेस है ही, बट यहाँ पे आपको कंफ्यूज किया गया है बेसिकली। अगर इसको आप देखें ध्यान से तो हाइड्रोजन तीन है, बोरॉन एक है, ऑक्सीजन थ्री है। It is basically a boric acid. अगर आप इसको थोड़ा सा अरेंज करके देखेंगे तो ये क्या है, बोरिक एसिड। ठीक है, तो ये बेस तो है ही नहीं भाई, ये तो एसिड है। चलिए आइए अगले क्वेश्चन पर आइए। समय नहीं दूंगा क्योंकि मुझे पता है कि एसिड बेस सॉल्ट में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता इस क्वेश्चन, इनको क्वेश्चन को करने के लिए। Match the column with one and two, one को मिलाना है टू से। Select the correct using code given, correct options को ही मैच करना है। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस क्या होता है, सल्फेट का सॉल्ट है, कैल्शियम सल्फेट का। जिप्सम भी सेम है, बट यहाँ पे वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन वेरी करता है, जिप्सम में ज़्यादा होता है, प्लास्टर ऑफ पेरिस में कम होता है। जिप्सम को जब आप 373 डिग्री सेल्सियस केल्विन पर आप क्या करते हैं, हीट करते हैं, तो ये कन्वर्ट हो जाता है किसमें, प्लास्टर ऑफ पेरिस में। Bleaching powder calcium oxychloride, lime water calcium hydroxide. तो भैया मिलाते चलिए, लाइम वाटर डी का क्या होगा भैया, पी होगा, ए का क्या होगा, ए का क्यू होगा, ठीक है, ए का क्यू, बी का आर और इसका एस। तो ए का क्या हो गया था, क्यू, ए का क्यू, ए का क्यू, तो ये दोनों खत्म हो गए, ए का क्यू, बी का आर, बी का आर, सी का एस और पी, तो सी का क्या था, सी का एस था। A will be the correct option. ठीक है, थोड़ा सा ऑप्शन एलिमिनेशन से भी कर सकते हो, अगर एक दो नहीं भी पता हो तो ऑप्शन एलिमिनेशन यूज करो और काम कर लो। चलो अब यहाँ पे देखो NTSE 2011 का सवाल है ये बेसिकली, और आई होप आप अच्छे अच्छे तरीके से देखोगे और कर भी लोगे। ये मैंने क्लास में करवाया हुआ है, क्लास में बताया है कि भाई कौन सा एंटा एसिड आप यूज करते हो। एंटा एसिड का सिंपल सा मतलब अगर आप बोलोगे एंटा एसिड की जब आप बात कर रहे हो तो आप क्या करना चाह रहे हैं, बेसिकली एसिड के अपोजिट वाला कोई भी एक कंपाउंड डालने की कोशिश कर रहे हो। तो भैया ये क्या होना चाहिए, माइल्ड बेसिक है ना, ऐसा नहीं कि जाके पेट में बेसिक मीडियम क्रिएट कर दे, बस हमारे जो थोड़ी सी एसिडिटी ज़्यादा हुई है उसको ख़त्म करने का काम करे, ऐसा कंपाउंड आप डालिए, तो वो माइल्ड बेसिक होना चाहिए, ऐसा नहीं कि बहुत स्ट्रॉन्ग बेसिक आप डाल दिए कुछ। ठीक है, तो सोडियम कार्बोनेट, ठीक है।
बेसिकली सॉल्ट है, बेस तो है नहीं आपका, ठीक है। Magnesium hydroxide, magnesium hydroxide and sodium hydroxide, ये तो डाल ही नहीं सकते, ठीक है। सोडियम बाइकार्बोनेट, कैल्शियम डाईहाइड्रोक्साइड, ये भी नहीं डाल सकते, ये कॉस्टिक होता है, कास्टिक इन नेचर, ठीक है। तो बचता क्या मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, ये तो बताया मैंने था, माइल्ड बेसिक होता है। सोडियम बाइकार्बोनेट ये भी क्या है, माइल्ड बेसिक है। तो fourth will be the correct. देखो सोडियम बाइकार्बोनेट भी डाल सकते हैं, ये क्या है, कार्बोनिक एसिड और सोडियम हाइड्रोक्साइड का मिक्सचर है, तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा माइल्ड बेसिक सॉल्ट होगा, ठीक है। और जो आपका मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड है ये माइल्ड बेसिक ही, ये भी ठीक है, बेस है माइल्ड बेसिक, तो ये छोटा सा इफेक्ट अपना बेस का दिखाएगा और काम कर जाता है। तो दो एंटा एसिड याद कर लो, ये दोनों आप यूज करते हो जब आपको एसिडिटी होती है बेसिकली, ठीक है। चलो यहाँ पे देखो, which of the following acid is used by goldsmith for the cleaning gold and silver ornament. तो ये तो basically metals and non metals में आपको मैं करवाऊंगा अभी, metals and non metals chapter में, ठीक है, मेटल्स एंड नॉन मेटल्स में कि वहां पे जो हाइड्रोजन को कौन कौन रिप्लेस कर सकते हैं, ठीक है। सिल्वर बेसिकली सिल्वर है, गोल्ड है आपकी, ये क्या करते हैं आपकी हाइड्रोजन को रिप्लेस नहीं कर सकते हैं, बिकॉज ये रिएक्टिविटी सीरीज मैंने एक दिखाई होगी आपको कभी कि रिएक्टिविटी सीरीज है ना, रिएक्टिविटी सीरीज में जो नीचे आते हैं वो ऊपर वाले को रिप्लेस नहीं कर सकते हैं, जबकि ऊपर वाले क्या होते हैं, हाईली रिएक्टिव, वो नीचे वाले कंपाउंड्स को हटा सकते हैं क्लियरली। तो यहाँ पे सिंपली जो स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा वो ये काम कर सकता है, तो इसके लिए third option will be correct. इसका मैं रीजन अभी एक्सप्लेन नहीं करूंगा, जब आपको metals and non metals chapter पढ़ाऊंगा वहां पे मैं समझा दूंगा, ठीक है। चलो अब यहाँ पे आओ, arrange the following in decreasing order of their acidic character. Stage two में पूछा हुआ सवाल और 2010 में, ठीक है। तो मे बी आपके टाइम पे भी ये रिपीट कर जाए, तो इसको ध्यान से देखो। Vinegar, stomach acid, lime water, soap solution, decreasing order में करना है एसिडिक स्ट्रेंथ के। तो जो एसिडिक स्ट्रेंथ जिसका मतलब बेसिक कैरेक्टर कम होगा उसके स्टार्ट करते हैं आप, ठीक है। ध्यान से देखो, चलो फटाफट करो इसको, ठीक है, ठीक है। देखो तो इस तरीके से पहले ब्रेक करने की कोशिश करो। ये क्या भैया, एसिडिक एसिड माइल्ड एसिड होता है, जबकि स्टमक में क्या प्रेजेंट होती है आपकी एच सी एल, तो ये स्ट्रॉन्ग एसिडिक होता है, तो सबसे ज्यादा तो बी होगा आपका।
फिर ये दोनों तो बेसिक हैं, लाइम वाटर और सोप सॉल्यूशन बेसिक है, तो पहले जितने एसिडिक वाले होंगे वो आएंगे, तो सबसे ज्यादा एसिडिक बी वाला होगा। फिर कौन होगा भैया, ए, क्योंकि वो एसिड है, बाकी दोनों बेस बचे हुए हैं। अब इन दोनों में लड़ाई बचती है कि सोप सॉल्यूशन होगा या लाइम वाटर। तो लाइम वाटर देखो जितना कम बेसिक उतना ही ज्यादा एसिडिक, तो जो, अ, वीकर एसिड बेस होगा वो हम पहले एसिडिक स्ट्रेंथ में रखेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले लाइम वाटर है क्योंकि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड यहाँ पर आपका है, ठीक है, जबकि ये सोडियम हाइड्रोक्साइड है, तो भाई calcium hydroxide is weaker base than sodium, है ना। तो ऑब्वियस सी बात है कि हम पहले डी को रखेंगे, फिर आफ्टर दैट क्या किसको रखेंगे, सी को रखेंगे, ठीक है। B A D C first option will be correct. देखो जो जितना ज्यादा बेसिक होगा, ठीक है, ध्यान से देखो, इधर बेसिक स्ट्रेंथ बढ़ती, इधर कैसी बढ़ती, एसिडिक। जो जितना ज्यादा बेसिक उतना ही कम एसिडिक, है ना। तो वैसे ही ये सबसे ज्यादा बेसिक तो उतना ही कम एसिडिक होंगे, बट उससे कम बेसिक था ये तो उससे ज्यादा एसिडिक होगा कहीं ना कहीं, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पर आओ। ये भी 2014 स्टेज 2 में पूछा हुआ क्वेश्चन है, ठीक है, करिए फटाफट, थोड़ा सा रिस्पेक्ट दो और करो। Which of the following represent the correct order of acidic strength for equimolar? Equimolar का मतलब अगर सेम कंसंट्रेशन हम ले रहे हैं सबकी, मतलब एक मोल दो मोल इसी तरीके से हम सबकी सेम कंसंट्रेशन ले रहे हैं, ठीक है। Solution of HCl, H2SO4, NH4OH and NaOH, तो उसकी एसिडिक स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग पे हमें अरेंज करना है। तो सबसे ज़्यादा तो भैया HCl ही होता है, ये तो बताया गया है आपको। फिर कौन होता है, H2SO4 होता है। फिर कौन होगा, एसिडिक स्ट्रेंथ की बात हो रही है, सोडियम हाइड्रोक्साइड। फिर कौन होगा, तो सॉरी अमोनियम हाइड्रोक्साइड, फिर सोडियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है। तो ये स्ट्रेंथ होगा, देख लो जिस तरीके का हो, रिप्रेजेंट करेंट ऑर्डर, हाँ, तो इस तरीके से H C L, H two S O four, N A H गलत है, सी एल एन कोई नहीं मैच कर रहा, ये होना चाहिए I hope correct option. I think कुछ यहाँ पे एरर हो गया होगा, ठीक है, इसको स्वैप कर लेना यहाँ पे, इसको तो यहाँ पे, ठीक है, ये स्वैप कर लोगे तो सेकंड ऑप्शन आई होप सही हो जाएगा। चलो इधर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए भाई। An element X react with dilute H2SO4 as well as as well as NaOH। अब देखो ये चीज मैंने आई होप मिस कर दी है, बट अगले लेक्चर में दैट इज, uh, मेटल में बता दूंगा। एम्फोटेरिक।
ये एक ऐसा शब्द है जो क्या करता है भैया, ये ऐसा कंपाउंड है, एम्फोटेरिक कंपाउंड की जब भी बात करूं तो ये एसिड से भी रिएक्ट कर जाता है, ये बेस से भी रिएक्ट कर जाता है, ठीक है। इसका क्या मतलब, ये एसिडिक भी नेचर में होगा और बेसिक भी होगा। तो कुछ होते हैं लाइक एल्यूमिनियम के जो ऑक्साइड होते हैं, जिंक के जो ऑक्साइड होते हैं, लेड के जो ऑक्साइड होते हैं, ये कुछ एम्फोटेरिक क्या हैं, इलेक्ट्रोपॉजिटिव मेटल्स हैं, जिनको हम एलिमेंट्स हैं जो कि आप मेटल्स एंड नॉन मेटल्स में पढ़ोगे, एम्फोटेरिक मेटल्स, ठीक है। तो ये तीन अभी मैं बता दे रहा हूँ, और भी होते हैं दो तीन, तो वो मैं आगे बता दूंगा आपको, ठीक है। अभी के लिए तीन याद कर लो कि इन तीनों, ये क्या भैया मेटल्स हैं, इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट जिसको आप बोलते हो, इनके ऑक्साइड जो होते हैं वो बेसिक इन नेचर भी होते हैं और एसिडिक इन नेचर भी होते हैं। तो ये दोनों क्या करते हैं, एसिड से भी रिएक्ट करेंगे क्योंकि बेसिक कैरेक्टर है इनके पास, तो फिर से न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन दिखाएंगे, और बेस से भी रिएक्ट करेंगे ताकि इनके पास एसिडिक नेचर भी है। तो इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट तो होगा ही होगा, बेसिक तो होगा ही होगा, एसिडिक तो होगा ही होगा, इलेक्ट्रोनेगेटिव नहीं होगा, ठीक है। तो first second third will be the correct. चलिए NTSE 2018 का सवाल ये भी करो, स्टेज टू के सारे क्वेश्चन हैं, ठीक है। The correct order of increasing pH value of aqueous solution of baking soda, rock salt, walking, washing soda and slaked lime is. करो इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ, पहले तो देखो रॉक सॉल्ट का क्या मतलब भैया, NaCl, तो इनकी पीएच तो भैया न्यूट्रल है, तो ये सेवन के आसपास होगी, ठीक है। बेकिंग सोडा की बात कर रहे हैं आप, तो सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट की बात कर रहे हो आप, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये माइल्ड बेसिक होगा। वॉशिंग सोडा की आप बात कर रहे हैं, Na2CO3 की बात कर रहे हैं आप, ठीक है। और यहाँ पे कैल्शियम कार्बोनेट की बात कर रहे हैं आप, ठीक है। तो इनको सजाना है आपको increasing of increasing pH value, अच्छा, तो सबसे कम से लेके इंक्रीजिंग तक लेके जाना है आपको, ठीक है। बेसिक यहाँ पे क्या है, calcium hydroxide H2CO3, ठीक है। ठीक है, तो सीक्वेंस तो सिंपली एकदम सिंपल ही दिख रहा है, इस तरीके से आपका वेरी करता जाएगा। तो सबसे ज़्यादा slaked lime, washing soda, baking soda and rock salt. तो slaked lime, washing soda, baking, second will be the correct.
ठीक है, चलिए अभी एक असर्शन रीजन कर लो। बेसिकली ये बहुत ज़्यादा देखो हमें पता तो सेम थिंग होता है कि हम सेम काम करते हैं, बेकिंग सोडा को ही लगाते हैं। जैसे फॉर्मिक एसिड, कोई भी एंट स्टिंग जहाँ काटती है वो फॉर्मिक एसिड क्या करती है, इंसर्ट कर देती है। अब एसिड के इफेक्ट को खत्म करने के लिए आप क्या करते हैं, बेस डालते हैं जो कि माइल्ड बेसिक हो, आपके स्किन को इफेक्ट ना करे। ठीक है, तो बेसिकली आप बेकिंग सोडा यूज कर लेते हो, घर में इजीली अवेलेबल होता है ये। बट क्या कैसे लगाते हो उसकी बात करते हैं। तो फॉर्मिक एसिड असर्शन क्या आ गई मैंने, formic acid is present in ant sting. चलो अच्छी बात है, ये तो ट्रू है। ठीक है, ये क्या भैया ट्रू है, ये तो हम जानते आए हैं, ये पढ़ते आए हैं। रीजन क्या है, the portion of body where ant bite is nipped with dry baking soda. तो आप ड्राई बेकिंग सोडा नहीं यूज करते हैं, जब भी आप यूज करते हैं मॉइस्ट बेकिंग सोडा यूज करते हैं। यही एक थोड़ा सा डिफरेंस है, ठीक है, जो कि आपको पता होना चाहिए कि आप कैसा बेकिंग सोडा यूज करते हो, मॉइस्ट, ठीक है, ताकि ये आसानी से आपके इफेक्ट को खत्म कर पाए एसिड के। ठीक है, अगर ड्राई यूज करोगे तो वो इफेक्ट नहीं खत्म करता। तो दैट्स वाई रीजन क्या है, रॉन्ग हो गया अभी हमारे लिए। तो A is true but B is false, third option will be the correct. ठीक है, और last question for this session, और डीपीपी आपको चैनल पर मिल जाएगी, फटाफट इसको ट्राई करिए। डीपीपी आपको चैनल पर मैं दे दूंगा, परेशान नहीं होना है आपको उसके लिए। A farmer has been using excess quantity of chemical fertilizers in field of number of years. The crop yield began to reduce in spite of using chemical fertilizers. तो कौन-कौन से ऑप्शन सही हो सकते हैं, ठीक है, बताइए। अगर आप बहुत ज़्यादा फर्टिलाइजर्स यूज करते चले जा रहे हैं, करते चले जा रहे हैं, तो उस केस में क्या होगा? देखो बेसिकली जब भी आपकी पीएच क्या होती है सॉइल की बढ़ने लगती है तो आप वहाँ पे कुछ बेसिक चीज़ें डालते हो, ठीक, एसिडिक हो जाती है बहुत ज़्यादा जब आप, अ, केमिकल फर्टिलाइजर्स यूज कर लेते हो तो पीएच क्या होती है बहुत ज़्यादा घटने लगती है, मतलब सॉइल आपका क्या हो जाता है बहुत ज़्यादा एसिडिक हो जाता है। तो हम क्या करने की कोशिश करते हैं, उसको फिर से बेसिक करने की कोशिश करते हैं, तो उसमें माइल्ड एसिड, एसिडिक कैरेक्टर्स को डालते जाते हैं, ठीक है। तो सॉइल हैज बिकम एसिडिक, बहुत ज़्यादा एसिडिक हो जाता है, बिल्कुल बेसिक नहीं एसिडिक हो जाता है, बहुत ज़्यादा फर्टिलाइजर्स यूज करते हो तो पीएच क्या होने लगती है उसकी घटने लगती है। तो हम उसमें क्या करते हैं, बेस मिलाते हैं ताकि उसकी पीएच क्या हो जाए, बढ़ जाए, ठीक है, पीएच क्या हो जाए उसकी बढ़ने लगे। तो B option is not correct. The yield can improve by the slaked lime to the soil, ठीक है, बिल्कुल परफेक्ट है, है ना। और organic matter basically acidic, acid compounds पाए जाते हैं तो हम वो नहीं डाल सकते हैं। The yield can improve by adding common salt, बिल्कुल नहीं, अब कॉमन सॉल्ट तो न्यूट्रल कंपाउंड है तो ये नहीं, स्लेक्ड लाइम हम डालते हैं उसको, ठीक है, ताकि वो एसिडिक, स्लेक्ड लाइम क्यों, क्योंकि बेसिक होता है, माइल्ड बेसिक, तो ये क्या करता है पीएच को इंक्रीज कराने के लिए काम आता है। तो A and C option will be the correct, तो A and C D will be the correct option.
ठीक है। और अभी तक सेशन ख़त्म हो गया, बस इतनी ही चीज़ें थी अभी तक के लिए, ठीक है। प्रॉपर डीपीपी आपको कहाँ मिलेगी, ऐप पर मिलेगी, ठीक है। <laughs> D is replaced with A. और जो क्लास नोट्स हैं वो भी मोस्टली आपको मिल गई हैं, किस पर, ऐप पर मिल गई है। और टेलीग्राम भी ज़रूर ज्वाइन करके रखना, क्योंकि क्लास की नोटिफिकेशन आपको वहीं मिलती है। और टेलीग्राम कहाँ मिलेगा तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, ठीक है। Thank you so much, bye bye.